स्वागत आप सभी का हमारे चैनल पे जो की है गोर्मेंट एक्जाम त्यारी आज हम आपके लिए इन नई नोटिफिकेशन लेके आए हैं जो की है MPPSC Medical Officer के रिगारिंग जो की है मद्दे परदेश Public Service Commission के रिगारिंग ठीक है जो आपकी जो नोटिफिकेशन आई है वो आपकी कट आफ के रिगारिंग आई है इस वीडियो में हम कट आफ दिखाएंगे आपको जो कट आफ गई है उसके रिगारिंग हम इस वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब डिंग किया है तो सब्सक्राइब जूरू कर ले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको जैसी कोई notification आती है हम आपको जल्दी से जल्दी provide करें तो सब्सक्राइब पहले हम आते हैं वो आते हैं जो आपका एक्जाम हुआ था जो आपका एक्जाम जो हुआ था वह था जो आपका एक्जाम हुआ था यह आपका अप्रेल और मई के एंडिंग में हुआ था अप्रेल और मई के एंडिंग में हुआ था ठीक है इसके बाद हम बात करते हैं जो इसका आपका इंट्रिवी हुआ था जो पोस्पॉंड इंट्रिवी था वो आपका कब हुआ था वो आपका 10 तरीक को हुआ था 10 6 2019 को ठीक है या आपका भी exam यह जो interview हुआ था वो हुआ था ठीक है जो इसका cut off है वो आपकी declare कर दी गई है जो इसके अंदर number of post थी जो इसके अंदर number of post थी वो आपकी medical officer की जो MO था उसकी थी वो थी 1065 1065 उसके बाद आती है जो insurance medical officer था AMO ठीक है वो आपकी थी 67 जो की 66 post थी ठीक है इसके regarding आपकी जो cut off आई है वो मैं आपको भी दिखाऊंगा आगे तो बने रही है इस video में जैसे के हम जाते हैं जो cut off है इसकी वो cut off गई है आपकी मैं आपको direct link दे दूँगा cut off के लिए physically handicapped LM की गई है 35 ठीक है यह आपका है जो है वो है चिकित्सिक अधिकारी ठीक है medical officer की गई है cut off यह उसके बाद आता है यह आता है IMO जो की है insurance जो के insurance medical officer और दूसरा है आपका सायक सलय चिकित्सक जो की है जो की है assistant surgeon जिसकी cut off गई है वो गई है SC के degree की 77 गई है SCF की गई है 69 ST की गई है 33 STF की गई है 35 OBC की 67 OBCF की गई है 55 और physically handicapped की गई 35 यह आपकी final cut off है इसके regarding हार कोई doubt होता है या फिर जैसे आपके number आ रहे हैं पर आपके cut off से ज्यादा number है पर आपका selection नहीं है इसके regarding कोई question होता है या कोई doubt होता है तो मैं आपको facebook page का link दे दूँगा description में वहाँ पे जाके आप अपना direct question पूच सकते हैं कोई problem आती है उसके regarding हम आपके contact कर सकते हैं वहाँ पे जाके और description में में आपको cut off का और साथ में जो interview marks आए हैं जो आप interview marks आए हैं जो interview के marks आए हैं वह भी आप जाके मैं आपको link दे दूँगा वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं ठीक है इस video के regarding कोई doubt होता है तो हमें जरूर comment करें और कोई problem आती है रिजल्ट से regarding interview marks के regarding या cut off के marks के regarding तो हमें जरूर comment करें so thank you for watching keep spot and stay tuned for more updates and subscribe to our channel